I P L दो हज़ार तेईस में नए नियमों का ऐलान हुआ है, जहां पर Impact Player सब्स्टिट्यूट ने मैच के परिणामों में खूब असर डाला और सभी टीमों के कप्तान ने इसका जमकर प्रयोग किया। लेकिन कुछ टीम के ऐसे भी कप्तान हैं जिन्हें इसकी नियमावली के बारे में अभी पूरा संज्ञान नहीं है। जी हां, आपने बिल्कुल ठीक सुना, पंजाब किंग्स और kkr के बीच खेले गए मुकाबले में Impact Player रूल्स को लागू करने में दोनों कप्तानों से बड़ी चूक हो गई। तो आइए अपने इस रिपोर्ट में देख लेते हैं कि कैसे दोनों कप्तानों ने Impact Player सब्स्टिट्यूट को लागू करने में की बड़ी चूक और क्या है इसकी पूरी नियमावली। कल पंजाब किंग्स और kkr के बीच खेले गए मुकाबले में Impact Player सब्स्टिट्यूट नियम की धज्जियां उड़ गई। दोनों ही टीमों के कप्तानों ने Impact Player सब्स्टिट्यूट का नाम देने में बड़ी चूक की। अगर हम बात करें kkr ने तो डेविड वीज का नाम Impact Player सब्स्टिट्यूट में रख रखा था, तो वहीं पंजाब ने मैथ्यू शॉर्ट का नाम इसमें जोड़ा था। मगर नियम के अनुसार अगर आपके प्लेइंग इलेवन में चार विदेशी खिलाड़ी पहले से ही शामिल हैं तो आप Impact Player सब्स्टिट्यूट में किसी भी विदेशी खिलाड़ी का नाम नहीं दे सकते। अगर प्लेइंग इलेवन पे अगर नजर डालें तो पंजाब किंग्स और kkr दोनों ही टीमों ने प्लेइंग इलेवन में चार चार विदेशी खिलाड़ी पहले से ही शामिल कर लिए थे। पंजाब किंग्स के लिए Sam Curran, Sikandar Raza, Nathan Ellis, Bhanuka Rajapaksa playing eleven में शामिल थे, तो वहीं kkr के लिए Andre Russell, Sunil Narine, Rahmanullah Gurbaz, Tim Southee playing eleven में शामिल किए गए थे। इसके बावजूद दोनों खिलाड़ियों ने Impact Player सब्स्टिट्यूट में एक एक विदेशी खिलाड़ी रख रखा था, जो कि नियम के अनुसार पूरी तरीके से गलत था। हालांकि दोनों टीमों ने भारतीय खिलाड़ी को ही Impact Player के रूप में सब्स्टिट्यूट किया। kkr ने चक्रवर्ती की जगह वेंकटेश अय्यर को सब्स्टिट्यूट घोषित किया, तो वहीं पीबीकेएस ने भानुका राजपक्षे की जगह ऋषि धवन को टीम में शामिल किया। तो आइए जान लेते हैं कि कैसे आप विदेशी खिलाड़ी को Impact Player सब्स्टिट्यूट में रख सकते हैं। नियम के अनुसार आपको विदेशी खिलाड़ी को Impact Player सब्स्टिट्यूट में रखने के लिए अपने प्लेइंग इलेवन में सिर्फ और सिर्फ तीन विदेशी खिलाड़ी को शामिल करना होगा, तभी जाके आप पांच जो Impact Player सब्स्टिट्यूट होते हैं उसमें एक विदेशी खिलाड़ी का नाम दे सकते हैं। मगर कल के खेले गए मुकाबले में दोनों कप्तानों ने चार विदेशी खिलाड़ी को पहले से टीम में शामिल रखा था, जिसके बावजूद उन्होंने Impact Player सब्स्टिट्यूट में एक एक विदेशी खिलाड़ी का नाम दे रखा था, जो कि नियम के अनुसार पूरी तरीके से गलत था। तो आज के अपने इस रिपोर्ट में बस इतना ही। आप सभी अपना ध्यान रखें, सुरक्षित रहें, स्वस्थ रहें, मस्त रहें। जय हिंद, जय भारत।
अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।